Hi everyone, welcome to JK Exam Cracker. तो यहाँ पे ये वाली वीडियो में हम देखेंगे general science and environment, ecology and biodiversity के रिगार्डिंग जो भी टॉपिक रहेंगे हमारे, तो एक एक करके यहाँ पे हम देखेंगे ये वाली वीडियो में। एंड यहीं पे हम स्ट्रैटेजी भी देखेंगे कि किस टाइप की स्ट्रैटेजी हम फॉलो करेंगे। क्लियर? एंड ये जो कोर्स रहेगा यहाँ पे जनरल साइंस एंड ENVIRONMENT के रिगार्डिंग, स्पेशली अगर आप JKSSB के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वैलिड रहेगा। साथ ही में JKPSC, railways and staff selection के लिए भी वैलिड रहेगा, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है ना, उनको यहाँ पे ध्यान में रखते हुए हमने ये कोर्स यहाँ पे डिज़ाइन किया है। क्लियर? एंड हमारी स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, जितने भी लेक्चर होंगे हर एक लेक्चर में आपको मिलेगा topic wise MCQ, different exams के टॉपिक वाइज एमसीक्यू। क्लियर? तो बिफोर स्टार्टिंग, तो ये है यहाँ पे मेरा brief introduction. I have been teaching from last four years both in online and offline mode to the JEE students and NEET students, and I have been also teaching for JKSSB students on Target Brains and especially general science. Now starting here, तो यहाँ पे ये जो SYLLABUS आपको दिख रहा है, तो this is for JKPSI। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो इन्होंने ये जो SYLLABUS मेंशन किया है, तो अगर हम यहाँ पे देखें नंबर टेन पे जनरल साइंस को मेंशन किया है, एंड यहाँ पे देखिए यहाँ पे नंबर सेवन में ENVIRONMENT, ecology and BIODIVERSITY को मेंशन किया है। तो यहाँ पे इन्होंने लाइक रेलवेज में होता है, आरआरबी की अगर हम बात करें या फिर स्टाफ सिलेक्शन की अगर हम बात करें, तो वहाँ पे कुछ ऐसा ही SYLLABUS मेंशन किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे आपको जनरल में बोला जाएगा कि आपको जनरल साइंस की आ, का सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे इतने नंबर पूछे जाएंगे। क्लियर? तो इस टाइप से यहाँ पे कुछ SYLLABUS इन्होंने दिया है। तो अब कितना पढ़े, क्या क्या पढ़े, तो ये वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे कि आपको कौन से टॉपिक पढ़ने हैं एंड यहाँ पे किस टाइप की स्ट्रेटजी आपको वहाँ पे फॉलो करनी है। अगर हम जनरल साइंस की बात करें तो अराउंड रेलवेज में यहाँ पे 15 टू 30 मार्क्स पूछी जाती है। स्टाफ सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो अराउंड 15 टू 20 मार्क्स पूछी जाती है। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ JKPSI में, I think यहाँ पे जनरली 15 टू 20 मार्क्स पूछे जाने हैं कहाँ पे, JKPSI में, from science component. Clear? And अगर ENVIRONMENT की बात करें, इकोलॉजी की स्पेशली, तो यहाँ पे आपको 5 टू 10 मार्क्स दिखेंगे। क्लियर? तो एक एक करके हम यहाँ पे देखेंगे डिफरेंट कंपोनेंट्स। तो, तो पहला यहाँ पे फिजिक्स की अगर हम बात करें तो पहला टॉपिक जो आपको पढ़ना होगा यहाँ पे that is units. तो पहले आपको देखने होंगे डिफरेंट जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होते हैं उनके यूनिट्स क्या होते हैं, क्योंकि यहाँ से भी कभी कभार क्वेश्चन पूछा जाता है। Then हम जाएंगे मोशन में, then work power energy को अच्छे से देखेंगे, ग्रेविटेशन को पढ़ेंगे, साउंड एंड वेव्स को पढ़ेंगे, लाइट को पढ़ेंगे। यहाँ पे आ, हम देखेंगे रे वाला पोर्शन भी एंड वेव वाला पोर्शन भी, क्योंकि डिफरेंट पेपर्स में वेव ऑप्टिक्स जो है ना तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंड ब्रीफली पढ़ेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगे वो हम कवर अप करेंगे। Then electricity का टॉपिक पढ़ेंगे एंड साथ ही में मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पढ़ेंगे, क्योंकि लास्ट ईयर मैंने बच्चों को यहाँ से मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट भी कवर कराया था, तो वहाँ पे जब पी ए ए का एग्जाम हुआ था तो डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था एंड बहुत सारे बच्चों ने ये टॉपिक नहीं पढ़ा था, कौन, magnetic effect of current. And साथ ही में बच्चों ने यहाँ पे वेव्स में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो होता है वो नहीं पढ़ा था, वो भी मैंने पढ़ाया था, वहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। Then energy या फिर सोर्स ऑफ एनर्जी, अगेन ये फेवरेट टॉपिक है JKSSB का, जितने भी पेपर उठा लो तो ये वाले चैप्टर में आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। Then pressure and flotation, clear. तो ये यहाँ पे टोटल नौ टॉपिक, नौ टॉपिक आपको यहाँ पे मिलेंगे, क्लियर। तो इन्हीं को आपको फॉलो करना होगा। नेक्स्ट अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में पहले आपको अपने बेसिक जो, जो हैं उन पे ज़्यादा ध्यान देना होगा। Then यहाँ पे आपको पहले देखना है मैटर क्या होता है, states of matter, then chemical and physical change क्या होती है, देन केमिकल इक्वेशंस हम देखेंगे यहाँ पे, chemical properties of different substance and जो केमिकल नेम्स होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, डिफरेंट कंपाउंड से डायरेक्ट पूछे जाते हैं या फिर उनके रिगार्डिंग आपको केमिकल इक्वेशन या फिर रिएक्शन भी पूछी जाएगी। Then periodic table most important, यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। एटॉमिक स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो both in chemistry and physics में आपको क्वेश्चन मिलेगा। Then metals and non metals again very important topic. Then acid base and salts ये भी हम देखेंगे यहाँ पे। Then हम देखेंगे carbon and its compounds, clear. तो यहाँ तक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये चीज़ें, क्लियर। एंड then हम देखेंगे यहाँ पे छोटे मोटे टॉपिक लाइक पॉलीमर्स हो गया, chemistry in everyday life and surface chemistry. But ये जो यहाँ पे पहले टॉपिक्स मैंने मेंशन किए काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड जनरली इन्हीं से क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में आपको पहला जो टॉपिक देखना होगा that is related to human body. तो आपको अच्छे से यहाँ पे ब्रीफली ह्यूमन बॉडी को देखना होगा, ह्यूमन बॉडी का हर एक पार्ट यहाँ पे देखना होगा, लाइक नर्वस सिस्टम हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम, हर एक को यहाँ पे हम कवर करेंगे। Then हम आएँगे डिफरेंट डिजीज पे, both communicable and non communicable, काफ़ी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी गारंटी रहता, रहता है क्वेश्चन। Then nutrition की अगर हम बात करें, हम देखेंगे प्लांट्स में एंड एनिमल्स में भी न्यूट्रिशन। Then हम पढ़ेंगे transportation in plants, then reproduction both in humans and plants, specially humans की अगर हम बात करें काफ़ी इंपॉर्टेंट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Then different plant hormones again very important topic. Then हम पढ़ेंगे यहाँ पे सेल बायोलॉजी को ब्रीफली पढ़ेंगे, ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे। Then हम पढ़ेंगे यहाँ पे डाइवर्सिटी, क्लियर। ये BIODIVERSITY नहीं है बल्कि यहाँ पे डाइवर्सिटी है, जहाँ पे हम ब्रीफली देखेंगे about plant kingdom, animal kingdom, clear. तो ये चीज़ें यहाँ पे हम कवर करेंगे जनरल साइंस में।
एंड हर एक लेक्चर के एंड पे आपको मिलेंगे यहाँ पे अराउंड टेन प्लस एमसीक्यू जो कि डिफरेंट पेपर्स में पूछे जाते हैं। क्लियर? क्योंकि उससे ज़्यादा क्लियरिटी होती है। जब आप टॉपिक वाइज एमसीक्यू करते हैं तब आपके जो नोट्स हैं ना वो काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे environment, ecology and biodiversity. Clear? तो अगर हम environment, ecology and biodiversity की बात करें तो यहाँ पे अराउंड आ, हम पहले देखेंगे, आपको बेसिकली देखना होगा ENVIRONMENT क्या है, बिल्कुल फंडामेंटल से हम जाएँगे, ज़्यादा इमेजिनेशन कराएँगे, ज़्यादा रट्टा नहीं मारेंगे। एंड कभी-कभी नीड होती है अराउंड ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, तो वो वहाँ पे जो डेटा होता है तो वो तो रट्टा मारना ही होता है। बट जनरली ये जो टॉपिक्स है ना, general science, environment and ecology, इनको आपको ज़्यादा क्या करना होता है, इनको आपको ज़्यादा कोरिलेट करना होता है, जो कि हम practical, practical day to day life में देखते हैं। क्लियर? तब जाके ये जो चीज़ें हैं ना ये आपके दिमाग में चिपक जाती हैं। क्लियर? तो ज़्यादा रटना नहीं मारना होता, यही मेरी स्ट्रैटेजी रहती है ताकि बच्चों के सामने कुछ चीज़ें प्रैक्टिकल रखें, ताकि हमेशा के लिए वो याद रखें। स्पेशली जो arts background and commerce background से हैं मेरे बच्चे जो हैं अराउंड वन थाउजेंड प्लस काफ़ी अच्छा स्कोर रहा है उनका। जितने भी डिफरेंट एग्जाम्स में उन्होंने फेस किया है जनरल साइंस को, ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट स्कोर उनका रहता है। क्लियर? तो देन हम देखेंगे बायोस्फीयर, एटमॉस्फेयर क्या होता है, लिथोस्फीयर, तो ये टर्म्स हम देखेंगे। फिर हम आएँगे इकोलॉजी एंड इकोसिस्टम, काफ़ी इंटरेस्टिंग, यहाँ से ढेर सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम, स्ट्रक्चर क्या होता है, फंक्शन क्या होता है, आ, फिर एनर्जी फ्लो हम देखेंगे। देन हम देखेंगे यहाँ पे different trophic levels, food chain, food web, then nutrient cycling like carbon cycle हो गया। तो ये चीज़ें यहाँ पे हम देखेंगे, काफ़ी ढेर सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। देन हम आएँगे पॉपुलेशन इंटरेक्शन पे या फिर ECOLOGICAL इंटरेक्शन या फिर बायोलॉजिकल इंटरेक्शन, यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जनरली ये जो टॉपिक होता है यहाँ पे ज़्यादा आपको डेटा याद रखना होता है, स्पेशली एग्जाम्पल आपको याद रखनी है। देन ECOLOGICAL सक्सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट। एंड देन हम आएँगे यहाँ पे biodiversity and it is conservation पे, स्पेशली यहाँ पे कंजर्वेशन वाला टॉपिक जो है ये पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। देन हम देखेंगे यहाँ पे environ-, environmental issues, clear, specially regarding health and education. पहले हम देखेंगे different types of pollution like air, water, noise, soil, direct question यहाँ पे पूछे जाते हैं। Then we will see green house effect क्या होता है, एसिड रेन क्या होती है, स्मॉग, ओजोन लेयर, तो हर एक चीज़ को यहाँ पे हम अच्छे से डिटेल में देखेंगे। देन हम देखेंगे सीवेज ट्रीटमेंट, क्योंकि यहाँ से भी कभी कभार क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा जाता है कहाँ पे, सीवेज ट्रीटमेंट में भी। And then waste management, and last पे हम देखेंगे फिर environmental laws and various movements like Chipko movement हो गया, नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो वो चीज़ें यहाँ पे हम कवर करेंगे। अगर हम यहाँ पे अब नंबर ऑफ लेक्चर्स की बात करें तो यहाँ पे हम चलते हैं।
तो अगर मैं फिजिक्स की बात करूँ तो जनरल साइंस में सबसे लेंदी यही रहता है। एंड जनरली जितने भी अगर आपके टेन क्वेश्चन पूछे जाएँगे अराउंड आपके फाइव क्वेश्चन मोस्टली यहीं से पूछे जाएँगे। क्लियर? तो ज़्यादा डेप्थ में यहीं से आपको पढ़ना होगा। तो अगर मैं नंबर ऑफ लेक्चर्स की बात करूं टोटल में, तो यहाँ पे टोटल में thirty five, around thirty five lectures में पूरा जो SYLLABUS है यहाँ पे डिटेल्ड वो कवर हो जाएगा with almost two hundred to three hundred topic wise MCQs. Clear? Then chemistry की अगर हम बात करें तो केमिस्ट्री में अराउंड यहाँ पे ट्वेंटी लेक्चर्स में कंप्लीट होगा। क्लियर? तो अराउंड ट्वेंटी लेक्चर्स या फिर fifteen to twenty lectures. Then bio की अगर मैं बात करूँ तो बायो में अराउंड हाँ जनरली फिफ्टीन लेक्चर्स में ये जो टॉपिक्स हैं ये कवर अप हो जाएंगे। क्लियर? तो ENVIRONMENT की बात अगर हम करें यहाँ पे, specially ENVIRONMENT, ecology and BIODIVERSITY की विदाउट पॉल्यूशन। क्लियर? तो ये अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी लेक्चर्स में कवर होगा। कौन? ये वाला portion ENVIRONMENT, ecology and BIODIVERSITY। Then अगर यहाँ पे मैं ये वाले पोर्शन की बात करूँ environmental issues, health and education, तो यहाँ पे जनरली आई विल ट्राई कि यहाँ पे पाँच से आठ लेक्चर यहाँ पे बने। क्लियर? तो अराउंड यहाँ पे ओवरऑल अगर हम बात करें यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लेक्चर्स कहाँ पे ENVIRONMENT में। क्लियर? तो यू कैन आल्सो यहाँ पे प्लस माइनस फाइव भी हो सकता है, तो अराउंड ट्वेंटी फाइव आपको याद रखना है। तो ये हमारी स्ट्रैटेजी रहेगी एंड इसी टाइप से हम यहाँ पे जो अपना कोर्स है वो चलाएंगे। क्लियर? तो डरना नहीं है, आ, जितने आपके लेक्चर्स आएंगे तो हर एक लेक्चर के बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है ना वो धीरे धीरे क्या करेगा, वो धीरे धीरे ग्रोथ करेगा। क्लियर? तो मिलेंगे हम लेक्चर नंबर वन में। Till then take care, bye bye.